डॉक्टर संजे जैस्वाल ने जीजी न्यू समवादाता से बाचित करते हुए कहा कि हमारे देश में सब ही को कोट में जाने का अधिकार है जिसे साल 2013 में चालाकी से छीन लिया गया था सरकार ने अल्प संक्यों को से गोहार लगाई है कि उन्हें न्याय मिले इसलिए ये संशोधन बेहत जरूरी है कि पंजी जैस्वाल जी से में हमारे साथ हैं सर बखवूट को लेके नहीं बिला रहा है क्या टेंगे हमारे देश में प्रतिक आपने कई इस सदन के मेंबर्स को इस महतपुर बिल में उन्होंने जो नोटिस दिया उसको एडमिट करके बोलने का मोका दिया सबसे पहले तो मैं इनका नोटिस क्यों स्टेंड नहीं करते हैं और जो भी पॉइंट उन्होंने यहां अब्जेक्शन के तोर पर रेस किया यहां उसको एडमिट क्यों नहीं करना चाहिए मैं संग्चेप में बताना चाहता हूँ उसके बाद जितने भी इशूज आज यहां उठाए गए हैं उसको मैं आपके अनुमती से विश्टार से एक एक कॉइंट का मैं जवाब देना चाहूँगा और मैं यह मानता हूँ विश्वास है कि मेरे बात को ध्यान से सुनने के बाद अन्त में इन्होंने जो भी असंकाई व्यक्त किये हैं या गलत तरीके से यहां बाते बताया गया है सब चीज को मैं दूर करूंगा और मैं स्रीफ उम्मीदी नहीं यकिन है कि इस बिल के बारे में सब कुछ जानकारी प्राप करने के बाद इस हाउस के जितने मेंबर से सब इस बिल को समर्थन जरूर करेंगे सबसे पहले अध्यक्त बहुत है जी इन्होंने कंपिटेंसी का मुद्दा या उठाया मैं पूरत जिम्मेदारी के साथ आपके माध्यम से सदन को पताना चाहता हूं इस बिल में जो भी प्रावदान है आर्टिकल 25 से लेकर के 30 तक किसी रिलिजिस बोडी का जो फ्रीडम है उसमें कोई हस्तेशिप नहीं किया जा रहा है नहीं सम्विदान का किसी भी अनुच्छत का इसमें उलंगन किया गया है और अब सुप्रीम कोट का एक केस का मैं हमाला देना चाहूंगा ब्रह्मचारी वर्सेस स्टेट ऑफ वेस्पेंगॉल इसमें सुप्रीम कोट ने क्लियरली रिलिजिस दिनॉमिनेशन का बारे में रूलिंग दिया गया है और उस रूलिंग के तहट वक्ष्ट बोड दाजन फॉल विदिन दा पर्वी औफ आर्टिकल 25 औ 26 अफ यूश्टिशन अफ इंडिया दूसरा सर इसमें हमने जो ब्रोड बेस किया है किसी का हक चिनना तो बात छोड़ दीजे जिनको हक नहीं मिला है उनको हग देने के लिए ये बिल लाया गया है इसमें महिलाओं के लिए बच्चों के लिए और मुसलमान समाज में जो पिछरे है जिसको आज तक कभी मोका नहीं मिला जिसको दबा के रखा हुआ है उनको जगा देने के लिए ये बिल लाया गया है और सर, सम्भीदान के concurrence list entry number 10 और 28 में आज के विशे आज के विशे हमने चर्चा कर रहे है वो entry 10 और entry 28 में ये concurrence list में इसले ये पूरा legislative competence इस सदन के पास है भारत सरकार के पास है इस सदन में ये bill पेस्ट में प्रेका अध्यक्स महदाई जी जैसे मैंने कहा है सबका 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 पॉइंट्स को मैंने नोट भी किया बहुत अच्छी तरह से सबका concern को हमने नोट किया है मैं बारी बारी से कहना चाहता हूँ सबसे पहले तो सर ये वक्त एमेंडमेंट बिल ये पहले बार इस अधन में पेस्ट नहीं किया गया है अंग्रेजों के जमाने से लेकर कि उससे पहले का लंबा इतियास मैं मैं नहीं जाना चाहता हूँ लेकिन आजादी के बाद सबसे पहले है ये एक लाया गया है 1954 में सबसे पहले ये एक लाया गया था उसके बाद कई एमेंडमेंट हुए है सर काफी एमेंडमेंट होने के बाद मैं पूरा इतियास में नहीं जा रहा हूँ लेकिन जो एमेंडमेंट आज हम लाने जा रहे हैं सदन में वो वफट एक नाइटिन नाइटी फाइब जिसको 2003 में एमेंडमेंडमेंड में ला करके इस पूरा जो वक्त का परपस इंटेंशन और जिस जिसके उमिद में लोगों का सानों तक था कि इस एमेंडमेंट जो लाया इसे कुछ फाइदा मिलेगा उसको उल्टा करके हैं 2013 में ऐसा प्रवदान डाला गया था जिसके मज़े से आज ये एमेंडमेंट ले करके हमको यहां सतन में आना पर रहा है 1995 का वक्ट एमेंडमेंट एक्ट में जो भी प्रवदान लाया गया था उसको कई लोगों ने अलग अलग तरीके से उसका एसेस्मेंट किया उसको देखा है कि वाकई 1995 का वक्ट एमेंडमेंट बिल क्या ठीक है काफी है जिस परपस के लाया गया है वो सर्व कर रहे है कई कमीटियां कई लोगों ने इसका पूरा एनलेसिस किया है ज़र मैं उसका आपके समने में अभी रखोंगा लेकिन ये पाया गया है कि 1995 का वक्ट सर्व नहीं हो रहे थे और कई गल्तियां कई खामियां इसमें पाया गया है उसके लिए कुछ कदम उठाया गया है मैं आज इस सदन में आपके माध्यम से खास करके कॉंग्रेस पार्टी को कहना चाहता हूं ये एमेंडमेंट आज सरकार इस सदन में ला रहे हैं एक तरीके से आप लोगों ने जो भी कदम उठाया है आप लोगों ने जो भी चाहा है वह आप नहीं कर पाया वही चीज़ करने के लिए हम आज ये अमेंडमेंट को पोस्ट किया गया है अब जब में इसका विवरंद होंगा तो आप बिल्कुल सेहमत होगा मैं जो आपके सामने में पर रख रहा हूं और दूसरी बात इसमें हम लोग सब चुने हुए प्रतिनिदी हैं मैं अपना बात तरक रखने से पहले ही बताना चाहता हूं इस बिल का समर्थन कीजिए कोरोरों लोगों का दुआ मिलेगा अगर आप भिरोत करोगे चन लोगों ने पूरा वक्स बोर्ट क कबजा करके रखा हुआ है और आम मसल्मान लोगों को जो नियाई इनसाफ नहीं मिला उसको सही करने के लिए बिल लागया है इतिहास में दर्ज होगा कि ये बिल को कौन कौन समर्थन किया है और किसने विरोत किया है ये इतिहास में नाम दर्ज होगा इसले इस बिल का विर गरीब महिलाओं का, बच्चों का, गरीब मसल्मानों का. सर, सबसे पहले, मैं सर, जो खामियां, ये दो हजर चोदों से लेकर के आज तक, ये 1995 एमेंडमेंट एक्ट का बारे में मैं सिर्थ नहीं कह रहा हूं. हमसे पहले, कॉंग्रेस के जमाने में भी, कई यहां इस मुद्धे को लेकर के, कमितिया और अलग अलग जगह में इसका विबरम्ट किया गया है. सबसे पहले सर, 1976 में, 1976 में, वर्फ इंकॉरे रिपोर्ट पेस किया गया था. और 1976 वर्फ इंकॉरे रिपोर्ट में, जो बड़ा रेकॉमेंडेशन आया मैं आपके सामने में, पढ़के सुनाना चाहता हूं. 1976 वर्फ इंकॉरे रिपोर्ट में, कहा गया है, सारा वर्फ बोर्ट जो है, मुतवालिस के कबजे में चले गए है, उसको डिसिप्लिन करने के लिए, प्रोपर कदम उठाया जाना चाहिए. 1976 वर्फ इंकॉरे रिपोर्ट का दूसरा रिकॉमेंडेशन है, लिटिकेशन और केसे जो आपस में मदबेद इतना जादा है, उसको सरल करने के लिए, ट्राइबुनेल सिस्टेम को गठर होना चाहिए. उस समय का रिकॉमेंडेशन था. फिर उसने तीसरे पॉइंट ये कहा कि ओडिट और एकाउंट्स वक्फ बोट में ओडिट और एकाउंट्स का तरीका प्रोपर नहीं है, उसका पूरा प्रबंदन होना चाहिए. ये उस समय का रिपोर्ट ने कहा गया है. और आकरी में इस रिकॉमेंडेट रिफोर्म्स इन दा कैटेगरी ओफ वक्फ अल अल अवलाद. बच्चों के लिए जो हम वक्फ देते हैं उसको सुदर लाना चाहिए. ये 1976 का रिपोर्ट में कहा गया है. उसके बाद सर जो हम आज तरह विश्टार में जिसको मैं बताना चाहता हूं दो कमिटियों का बारे में. ये दो कमिटी कॉंगे कॉंग्रेस के समय में ही बनाया गया था. सबसे पहले हाई लेवल कमिटी अंदर जस्टिस राजेंदर सचर ये सर नाइंट मार्च 2005 में गटन किया गया था. यूपिय का सरकर आर चुके थे. और ये स्पेसिफिक मुसल्मानों के लिए उनके वेलफियर के लिए ये गठन हुआ और सचर कमिटी का जो रिपोर्ट है ये हम सब मालूम है. मैं सिर्फ रेलेवेंट पॉर्शन आज इस सदन में बताना चाहता हूं. सचर कमिटी का जो पहला रेकमेडेशन है. इसमें कहा गया है एन्यूएल इंकम जितना वक्ट बोर्ट का प्रोपर्टी से 4.9 लेक रिजिस्टार्ट वक्ट प्रोपर्टी ये स्रिफ 163 क्रोर ही आमदानी जिनरेट होता है. ये किसी भी रूप से जिस्टिफाइड नहीं किया जा सकता है. और इसको एफिशन तरीके से, मार्केट तरीके से, जिस तरीके से मैनेश होना चाहिए साला वक्ट प्रोपर्टी को, अगर सही माने में उस समय उन्हों कहा है, सचर कमीथी ने, तो उसमें बारो हजार क्रोर रुप्या पर एनम मिलता है. और उसमें जनरेट हो रहता 162 क्रोर. लेकिन मैं साथ-साथ ये भी कहना चाहता हूँ, क्योंकि यो कमीथी के रिपोर्ट है, और मैं माइनुर्थी एफियर्स का मंत्री होने के नाते हैं, जो हम लोगों ने स्टाडी किया है. हमारा जो वामसी जो पोर्टल है, उससे पूरा डितर्मेंट नहीं किया जा सकता है, लेकिन उसका बार्केट बेलू, सचर कमीथी ने जो कहा है, उससे कई गुना अधिक होने का संभवना है, ये एक आम अन्देस्टनी का बात है, सबको मालम है, वक के पास कितना प्रोपर् और कितना आमदानी है, दूसरा सर, सचर कमीथी का रेकोमेडेशन, सचर कमीथी ने आप यूपे का समय में ही आपने कमीथी का रिपोर्ट एकसेप्ट किया, उसमें कहा गया कि अभी जो मौजुदा वक्फ बोर्ट है, उसको ब्रोड बेस किया जाना चाहिए, जो लोग में जिस वक्फ बोर्ट में है, उससे काफी नहीं है, इसलिए इसका ब्रोड बेस होना चाहिए, रेप्रेसेंटेशन ज्यादा होना चाहिए, यह सचर कमीथी का रिपोर्ट का पहला नमबर पॉइंट है, इसमें सर, दो महिला, दो महिला सेंटरल वक्ट काउंसिल और स्टेट बोर्ट में होना चाहिए, यह सचर कमीथी का ही रिकमेंडेशन है, सेकर्टी जो होते हैं सेंटर वोर्ट काउंसिल का, वो जोईन सेकर्टी लेबल, गवर्मन ऑफ इंडिया का उस अस्तर का ओफिसर होना चाहिए, उसमें अंडर सेकर्टी का जूनियर ओफिसर लेबल जो ब सचर कमिटी ने सीधा सीधा ये कहा है कि प्रात्मिक्ता महिलाओं और बच्चों को दिया जाना चाहिए हम आज का जो बिल आपके सामने में पेश कर रहे हैं ये उसी सचर कमिटी का रिपोर्ट के अनुसार सेन परसिन हम यहाँ आपके सामने में लाया जा रहा है और आप हम आपको तो खुश होना चाहिए है ये कमिटी आपने बनाया है सर, हमने शांती से इनके बाद सुना, अध्यक्स महदेजी, ये सीनियर मेंबर है, इस तरह से बीच-बीच में उटकी बोलना ठीक बाद नहीं है, आपको तो नियम मालम है, सर, दूसरा कमिती, जो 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 जोऑन पारलेमेंटि कमिटी कोंस्टिट्यूर किया गया है, जिसका अध्यक्स्ता के रहमान कांजी, उससा में cabinet minister भी रहे, Minority Affairs Ministry का भी मंत्री रहा है, उनके देपुती स्पीकर भी रहा है, देपुती चेर्मेन राजयसमा में रहा है, और उनी के अध्यक्षता में पूरा पार्टी के सदे से हमारा भारतिय जनता पार्टी से भी मेंबर थे, उस जेपी सी में, उस जेपी सी में सर, सीधा सीधा वक्ष बोट के बारे में कहा गया है, कोई इंफरस्ट्रक्ट्टर ठीक तरीके से नहीं है, वहाँ मैन पाउर टोटली इंसफिशन है, इंकम्पिटन है, और फन इतरा कम है, सही मेंच नहीं किया गया है, इस तरीके से वक्ष बोट नहीं चल सकता है, दूसरा, मुटावाली इसके कि लगता है सारा वक्त बोर्ट का ध्यान कि इसको मुटली बनाना है और इसको कैसे हटाना यह इसे में केंड्रिड है इसलिए इसका प्रावधान को हटाना चाहिए फिर कहा गया है टोकुमेंट मेत्रपूर नगोंच जिते भी है उसको प्रौपार से मेंटेन करने का भी प्रवादान वक्तपूर्ट में नहीं है उसको किया जाना चाहिए और वक्त पूर्ट मौझुदा जिता है देश बर में उसको फिर से सर्वे होना चाहिए और घरीब मुस्installमानों के ल एक्सपर्ट लोगों का और भी लोगों को अंदर लाने का जरुद है ताकि वो ज्यादा चुरुस दुरुस हो सके जो पार्लमेंटरी कमिटी का और सजेशन है टोटल वक्ष बोड को कॉंप्यूटराइजेस्टन करना चाहिए डेटा बेस को सेंट्रलाइज करना चाहिए और मुटेशन रेविन्यू रेकोर्ड में होना चाहिए जितना भी वक्ष बोड का प्रोपार्टी है यह सचर कमिटी ने और यह सोरी जोईन पर्लमेंटरी कमिटी कमिटी ने रेकोमेंड किया और और सर आप सब को भी एक बर वो कमिटी का रिपोर्ट मैं आपको आपको ही दे ताकि आप भी पढ़े फिर से और सर तोटल जो 1995 वक्ष एक को फिर से मजबूती से री लुक करना चाहिए यह जोईन पर्लमेंटरी कमिटी का ही रिपोर्ट है और अपने पॉंट किया अब देखें जोईन पर्लमेंटरी कमिटी का मेंबर आपको मैं मेंबर का नाम भी दे चेयर में तरनाम मैंने बता दिया आपको वरिश नेता थे आपने इपोइंट किया यह सारा रेकमिझेशन highly आज आप तो हमको साबसी जो आप नहीं कर पाया हुआ हम ला रहे हैं सादन में सारा का सारी प्रोब्लेम्स इसे समय सब को मालम कर चुके हैं इसले सर इंदर अंदर सब लग समर्चन दे रहे हैं मुझे मालम है सर राहुल गांदी जी तो अभी बाहर निकरें लेकिन सेहमद देखर कर गया है कि हम जो कह रहें सही कह रहें सर मैं इसी पीच कुछ कुछ इंडिविजल केसेश और कंसल्टेशन जो हम आज बिर लाया है कुछ सदर्शों ने कहा है कि और कंसल्टेशन होना चाहिए था आपको मैं दावे के साथ बताना चाहता हूँ जितना कंसल्टेशन प्रोसेस पिछली दस सालों में किया गया है आज तो किसी सरकार ने इतना स्टेक होल्डर से कंसल्टेशन प्रोसेस नहीं किया है मैं आपको बताओंगा अभी आप सिर्फ शांती से सुनिए सब सर मैं फिर से कहता हूं जो सम्विदान का हवाला दे करके बिल का जो परपस को मंसा को गलत दारना दे करके मिस्लिट करना चाहता है मैं फिर से कहना चाहता हूं सर अगर कोई भी बोर्ट हो या कोई भी इंडिविजल हो अगर कुछ काम ऐसा करता है जिसको कोट में रिव्यू करना है तो इसमें सर गलत बात क्या है अगर ट्राइबुनेल का फैसला गलत है अगर उसमें कोड में अपिल करने का प्रावदान देते है उसमें गर सम्मधानी कैसे हो गए यह बता ही आप आप अगर तर्क रखते हैं तो आप उसका जस्टिफिकेशन में देना पड़ेगा सर अगर सर ऐसे केसे में आभी बताने व बनाट में मेटर दे देते हैं और ट्राइबुनेल अपने तरीके से या पेंडिंग रख देते है या दूसरे तरीके से फैसला देते है इसका चैलेंज आप किसी आदालत में नहीं कर सकते हैं स्थार लोग तंतर में भारत जैसा महान देश में कि ऐसा विवस्ता इतने सालों तो चलना चाहिए सर आज वह जो गुम्रा करें वह ऐसा तरीका बनाया ऐसा तरीका पढ़ा है इन्होंने कि कि ट्राइबूडल सर यह इस तरह से इस तरह से आप लोग बात करके मेरा आवाज महीं दबा सकते सब चाहिए सुनना पड़ेगा आपको, यो कि सर तरीका ऐसा बनाया कि ट्राइबुनार का जज्चमेन का रिव्यू नहीं हो सकता है, कितने कोट पेंदी होट में आपे बताऊगा है, सर, दूसरा सर, दूसरा इनोंने संपीदान का हवाला दिया, सर, इनोंने संपीदान का बा कि अंदर में, कोई बी कानुन, कोई पे बेश्पेेशल लो, सुपर लो नहीं हो सकते हैं, संवीदान से उपर कोई कानुन नहीं हो सकते हैं, लेकिन आप सर, इस पर प्रहवधान अथेखिये, इस 1995 का वर्फ्ट एक्ट में, ऐसा प्रहदान है, जिसका बाकी नहीं को उपर म कि ऐसी कानून हमारे देश में होना चाहिए? सार जो मैं कई काई बारे बता चाहता हूं जब हमारे देश को विवाजन हुआ यहाँ से जितना मुस्लमान पाकिस्तान गई उनका भी प्रोपर्टी था और पाकिस्तान से जितना हिंदू बहारत मेश है उनका भी प्रोपर्टी काफी वहाँ थे पाकिस्तान में जितना भी हिंदुआ का प्रोपर्टी है वो तो सरकार ने ले लिया और बाकी जो भी करना तक कर लिया यहां से जो मुस्लिमान गए उसमें जादातर लोगों ने अपना प्रोपर्टी को वक्त के तहट दिक्लियर करकी गए और सर ऐसे कई केसे सरफ मैं आभी बहुत लंबा इसमें नहीं जाना चाहता हूँ यह फैक्शल चीज़ है सर मैं यह कहना चाहता हूँ कि ठीक है आपको जमीन है आप किसी को क्या करना चाहता है मैं उसको नहीं कह रहा हूँ मैं इसी बात को कहना चाह रहा हूँ कि अगर किसी ने अपना विल अपना दीद दिया है अपना जो मंसा को साफ किया है अगर उसका लाफ मुसल्मान महिला या मुसल्मान बच्चे को अगर जबाव नहीं मिलता है तो क्या सरकार चुपचा पेड़ना चाहिए सब्सक्राइब यह सदन का दयत्व है कि गरीब महिला कोई कोई भी हो चाहिए हिंदु हो मुसल्मानों सिक इसाइब बहुत पार्सी और जैन कोई भी हो यह सदन का दैत्व है कि नियाई दिलाने के लिए अगर कोई कमी है तो पूरा करना चाहिए और आज हम सर आज जो यह एमेंडमेंट बिल लेके आ रहे है उसमें सारा प्रवदन कोड़ना चाहता हूं लोफ लिमिटेशन में क्या कहते हैं सर इसमें ऐसा प्रवदन था जिसको हम हटा रहे हैं आज के इस एमेंडमेंट के जरी है लोफ लिमिटेशन में ऐसा था पुराने कानून में कि इतने साल तो आप अगर अगर कोई अपिल नहीं किया या उस समय उस तो होना चाहिए ना सर प्री सीमा तो होना चाहिए लेकिन इन्हों ने ऐसा किया कि मान लो कोई खड़ा होके कहें तो कि पांसों पहले मेरा बाब दादा का इस जगा में कोई कारे करम चलता था नमाज पढ़ा था या किसी ने कुछ किया है सिर्फ एक बात बताने पर पूरा वो जगह को वक्स प्रोपर्टी देक्लेर किया जाता था। तो यह टो से लोब लिमिटेशन भी इसी संसथ ने बनाया है। और लोब लिमिटेशन को भी ओवराइड कर दिया था यह 1995 वक्स एक में जा था कि एक ऐसा कानून इस देज में कैसा हो सकता है कि बाकी जितना कानून को उपर में चर जाता है और उसका ओवर राइडिंग एफेक्ट होता है हम कैसे एक्सेप्ट किया है इतने सालों तक तो यह सर एक अच्छा समय है जो गलती किया है ठीक है सब्पार्टी बागी पार्टी ने का सामय है और सर्पर्शन 2025S 1971 इसनी प्रोपर्टी एक 1950 उसको सब्सक्राइन जो आफार हैं याएसा सेक्छन हमारा देज का किसी कानुन में किसी भी स्टेचिट बुग में नहीं रहना चाहिए सर उसके बाद सर उसके बाद मैं कुछ ऐसा इशूस पर जाना चाहता हूं जिससे हमारे सारे सदन को सुन करके उनको कंविंज होगा सर अब आप अब सर इनको तो चुप करें बीच-बीच में इस तरह का कह पर है सर अब हम सर बड़ा विशे पर जाना चाहता हूं सर यह हमने जो कंसल्टेशन का प्रोसेस किया है मैं पुराने दीनों का बारे में नहीं कह रहा हूं दो आजर चोदों के बाद कितने लोगों से हज़ारों लाकों लोगों से या तो मंत्राले के और से जाकि उनके सब्कु पिचले आइख पाद को मनत्राले नहीं है और उनके बात को हमने सुना है सर पिचले एक साल का अंदर में पिचली सर सर एक साल का अंदर में अनलान कंपलेंट 194 complaints related to encroachment and illegal transfer of work land एक साल का अंदर में or 93 complaints against work board officials and 279, एक general complaint, ये online हमारे पास में, पोर्टेल में आया है उसके बाद सर, आज, आज सर, ये, एक समुदाए का बाद, मुसल्मानों को गुम्रा करके, यहाँ बाद रखा जा रहा है कल रात तक, कल देल रात तक, मेरे पास में, मुसल्मानों का डेलिगेशन आते रहा और हम से पहले भी, कितने लोग मिले हैं और इसको आप ये सोचते हैं कि क्या, सर, ये क्या, बोहरास कम्यूनिटी का संक्या कम है इसके लिए ये महतु नहीं देंगे क्या सर, अहमेदियास, ये कम संक्या है, इसले क्या, उनका सोच, उनका प्रोब्लम्स का दसर अंदर्स करेंगे, सर सर आगा कानी संक्या कम है कि उसके बात को नहीं सुना जाना चाहिए सर एक कम्यूनिटी दोमिनेशन करके अगर चोटे चोटे लोगों को कुचल देंगे तो फिर हम इस सदन में पैट करके हम लिए कैसे दे सकते हैं इसलिए ये एक तरफा आवाज उठा करके पूरा मुसल्मान के नाम से ये लोग एक तरफा ये कुछ चंद लोगों का आवाज यहाँ आज बुलंद कर रहे हैं इस सदन में सर सर जो जो वक्ष वोट का बारे में वक्ष वोट का बारे में कई लोगों ने जिकर किया है लेकिन प्राइबेट ली इसमें भी कई ऐसे नेता है जो मुझे आकी कहा है कि देश में जितना स्टेट वक्ष वोट है सब माफिया लोगों ने कबज़ा कर लिया है तो हो लोगों कह रहे हैं अज सदन में नहीं कह रहे हैं सदन में अपरापना पार्टी का दबाओ या किसी का डर से या वोट बेंक का चक्कर से नहीं बोल रहा है मगर प्राइबेट ली हरेक मुस्लमान आकर के कहता है नाम का मता नहीं नाम का मताईगे नहीं सर्थ मैं मैं आप लोगों का पॉलिटिकल एश्यर में खरब नहीं कर दूंगा कौन कौन सा एंपी ने मुझे आ की बताया कि पार्टी बरोद कर रहा है लेका अंदर से हम साथ दे रहे हैं मैं नाम हीं लोगा कि अंप यले के इंज एंपी साथियों का कॉलिटिकल केरियार को में बार नहीं कुरोंगा सर पंसल्टेशन का जातर आथा है सर सबसे पहले सबसे सर कंसल्टेशन हमने कई लियर्स में कंसल्टेशन किया है सर ओफिशल लेबल में पॉलिटिकल लेबल में स्टेट गवर्मेंट का रेप्रेसिंटेटिव से और इंडिविजल लेबल में बहुत वाइड कंसल्टेशन देश बर में हम लोगों ने किया है सर मेरे कब मुझे इस म कंसल्टेशन प्रोसेस हमारे हमारे से पहले जो मंत्री थे इस मंत्रा लेकर सब लोगों ने बहुत बारीकिसे समझ्ष्यों का भी पहचांड किया और कंसल्टेशन प्रोसेस भी बहुत ब्रोड बेस किया है सर कुछ कंसल्टेशन के बारे में आपको जरूर बताना चाहता हूं सर दो हजर पंदरा के बार एक्टिव कंसल्टेशन का प्रोसेस शुरू हुआ है ऐसा मत सोचिए ये दो हजर चोबिस में वफ्ट बोर्ट अमेंडमेंट बिल लेकर के अचानक आया है मत सोचिए ये मैं आपको बताने हो ला कितना एक्स्टेंसिव एक्सरसाइज कंसल्टेशन करके आज ये बिल आपके समने में पेश कर रहा है सरू इसमें सर अलग अलग नाइन्टिन स्टेट और इनेंट टेरिटरी के वक्फ बोर्ट के चेर्मेन, सीओ और उनके और भी ओफिशल रेपरेंटेटिव सबसे बात शुरू किया है सरू दो हजर पंदरों में पटना में कंसल्टेशन प्रोसेस किया फिर उसके अबाद में 16 एप्रिल में नई दिल् स्थारिक ऑक्टोबर 2015 में स्रीनगर जमुक कश्मीर में इसका इसका कंसल्टेशन कम बैठब़ उसके बाद 2015 में 11 नवेंबर का दिल्ली में फिर उसका आफ जैनुरी 2017 में फिर दिल्ली में आठ être मार्ज 2018 दिल्ली में इस तरीके से फिर 13 जुलाई 2023 में मुंबई में उसके बाद 2024 जुलाई 2023 में फिर लखनो में उसके बाद फिर 7 नवंबर 2030 नई दिल्ली में सर और यह जो प्रोसेस है लखनो उतरप्रदेश में है अखिलेश जी लोखनो उतरप्रदेश का राजदानी है सर आप मुख्यमंत्री रहे हैं वहां सर जो लेटेस कंसल्टेशन जो हुए है मैं थोड़ा से इसके बारें बता ना चाहते हुए इसमें सर जनेरलब्र पाबलिक जो आम मुसल्मानों के साथ चरचा हुए क्योंकि हमारा मंत्राणी ने खुला खुले मन्स से कहा कि इंदिविज्जल लेबल में भी आपका कोई इश्यू है अब आसकते हैं आप बात रख सकते हैं मंत्री के साथ मुलाकाच कर सकते हैं और अधिकारियों के साथ आम मिल सकते हैं उस समय सर मुंबाय में रेप्रेशनेटिव फ्रम जेनरल पापलिक के साथ साथ और भी ओफिशेल से अमरे बैठक हुई है और उसमें स्टेट वक्ष बोर्ड को इंप्रूब करने के लिए और कदम क्या क्या उठाना चाहिए उसका सुजाओ वहां में आया लखनों में जब बैटों कुई लखनों में उत्तर प्रदेश स्टेट वक्ष बोर्ड के जो बाकी तॉप लेवल से भी सबसे बात हुई चेर्मेंट शी करते हैं यह सब के बारे में वक्ष बोर्ड के प्रोपर्टी के बारे में कैसे उसके यूटिलाइशन होना चाहिए कैसे मैंटेनिस होना चाहिए सारा चर्चे वे रिकमेंडेशन दिये कि यह एमेंडमेंट का ज़रुत है आपके लखनों से भी रिकमेंडेशन आया है उसके अधिकारी का नाम नहीं बताओंगा मगर मैं स्टेट का नाम जरूर बताना चाहता हूं आंधर प्रदेश से आए आपके आप सुनने का चमता रखेंगे तो मैं तो आप लोगों इतना सवाल किया मुझे तो लगता है कि कम से कम तीन गंटा मुझे बोलना चाहिए इतना आप लोगों ने गलत धर्दा यहां में फेलाया है सर अंधर प्रदेश असम से बिहार से बिहार में सुन्नीवाना आई दिल्ली का गुजरात हर्याना हिमाचल प्रदेश जंबू कश्मीर करनाटका मध्यप्रदेश महारास्त्रा ओडिशा पंजाब राजिस्तान तमिलनाडू त्रिपूरा तेलंगाना उत्राकन और उत्तरप्रदेश के शिया और उत्तरप्रदेश सुनी दोनों इस बैटक में पार्टिस्पेट किया और पूरा डीटेल में यह जो आज हम एमेंडमेंट बिल लेकिया है यह सारे चीजें आपके हरे एक किर वाणिद के समय एक बनीप Gelaremos रूसिका इड्रेस किया है और उसी को एड्रेस करकि आज आपके सामने में मैं लेका जो किपेश कर रहा हूं सर और, मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि यह जो वक्त बोट के बारे में आप जो बचाने का इतना जो कोशिश कर रहे हैं, इनका खिलाफ पूरा मुसल्मान समाज का अंडर में है, वक्त बोट का जो मैनेजमेन है और ट्राइबिनल के खिलाफ भी, कितना आक्रों से आपको अंदाजान नहीं है, इसमें सर, इंडिविजल केस मैं कुछ केसिस आपको सामने में जुरूर बताना चाहूंगा ताकि वो दर्द आप भी महसूस करें, सर, जो कुछ केसिस मैं आपके सामने में लाना चाहता हूं, वो आप सब को जानने चाहिए एक इनसान होने के जाते हैं, सबसे पहले तो अहमेदियास के और से, कई रप् हमारा मंतराले में जो है, उसमें खास करके स्टेट वर्क बोर्ट करनाटका, केरला, तेलंगणा और तमिलनाडे, यहां से जो रेप्रेसेंसित आया है, वो हमारा सेंटल वर्फ कांसिल में भी केस है, और निशनल कमिशन फॉर माइनोरिटीस, यहां में भी इस केस को दर्ज किया गया है, और वो चल रहा है, इसलिए मैं उस पर डीटेल में अभी कहना नहीं चाहता हूं, दूसरा सर, एक इंडिविजल केस है, बोरा समाज का सर, मुंबई में एक ट्रस्ट है, 1944 में है, उस समय हाई कोड ने सेतल कर दिया गया सर, उसका स्टेट साफ करके रखा हुआ है, और आप लोग सब जानते हैं, दाउड इबराहिम के नाम, वो उसके आसपास वहें रहते थे, और वो प्रपर्टी सेटल हो चुके हैं, और बाद में आने प्रदान मंतरी नरेंदर बोदी जी आने के बाद, महाराश्टर के लिए बहुत बड़ा काम शुरू किया, और का लार्जेस क्लस्टर डेवलोमेंट स्कीम का उसी जगा में लॉंच किया गया है, और ऐसा समय में, जो आदमी इस प्रपर्टी से कोई लेना देना नहीं, गुजरात में किसी एग ने इस प्रपर्टी के खिलाब में वक्फ बोड में कंप्लेंट कर दिया, और फिर वक्ब में रहता है, ना इतिहास में उस प्रपर्टी से कोई लेना देना है, ना वो राज्य में रहता है, कहीं और काएं और एक डेवलोमेंट प्रोजेक्ट को कॉम्प्लेंट करके वक्फ बोड के माधियम से इंतर्फियर करके दिश्टब किया, आप सोच के देखिए, और वो कम सोलुशन नहीं हुआ, दूसरा सर, ये मीदिया में भी सार, मीदिया का अंदर में काफी चर्चा हुए, ये केस जो मैं आपको बताने वाला, तमिलाडो के अंदर में तिरुचें तुराइ, इन तिरुची, तिरुची रा पल्ली दिस्ट्रिक है, तमिलाडो में, वहाँ 500 साल पुराणा सुंदरस्वर टेंपल, मंदिर वहाँ महजुद थे, और वहाँ बिचारे एक, वहाँ के गाउं में रहने वाले, उसको पता भी नहीं है, वह अपना जमीन बेचने के लिए 1.2 एकर, जो बेचने के लिए गए, तो आप बताया गया कि आपका गाउं आप सोचिए, वहाँ गाउं का इतिहास पंद्रो साल पुराना है, और सारे के सारे गाउं को वक्ष का परपरर्टिट दिख्लिया कर दिया गया है, इस तरह का जो चीज होते हैं, इसमें धरम मत दिखिये, धरम मत दिखिये, इसको एस देश का नाकरी होने के नाते है, यह कौन सा स्टेर है तमिल नाड़ू हो या उत्तर प्रदेश हो यह मत देखिए यह कैसा इस तरह का गटना हो गया कि आपको यह चिंता नहीं होते हैं आपको यह सब गटना सुन करके यह चिंतित होना तो स्वाबावी कोना चाहिए सर यह सुन नहीं पारे हैं और विशे को बटकाने के लिए तरह तरह का बाते हैं किया जा रहे हैं सर सूरत मुनिसिपल कॉर्परेशन के बारे में सोचिए यह तो को प्राइबेट लेंड तो हाई नहीं सूरत मुनिसिपल कॉर्परेशन के पूरा हेड़ को वक्स प्रपाटइ् देदेडियर कर दिया गया है कि आप सोचीए सकता है इसे को कर सकता है आप सो शकता है क्या देखिए कि ऑफिजींजिएशन में एक बहुत हूं, मैं हिंदू भी नहीं हूँ, मैं मुस्लिम भी नहीं हूँ, मैं क्रिसियन भी नहीं, लेकिन मैं सब धरम को मानता हूँ, लेकिन इसको आप लोग बार बार धर्म को लेकर किये, धर्म को लेकर कि मत देखिये, कोई भी इस देज का नागरी, सरकारी, जो मुनिसिपल कॉर्परेशन क्या किसी का प्रेवेर प्रोपर्टी है, मुनिसिपल प्रोपर्टी का जमीन, आप कैसे वक्त देक्लियर कर सकते हैं, सिंदाव राजा अब बेटिये दिश्टा मत की जो फाइदा नहीं है फाइदा नहीं है मैं अभी इल नहीं करूंगा सर मैंने शांती से आप लोगों का बात सुना है सर करना तका करना तका स्टेट का तो कमाल है सर आप सुनिया दियान से करनाटका स्टेट का दो हजर बारो में करनाटका माइनर्थी कोमिशन कर रिपोर्ट कर सुनिये जो रिपोर्ट मेरे समने में है दो हजर बारो में करनाटका स्टेट माइनर्थी कोमिशन कर रिपोर्ट में कहा गया कि करनाटका वक्त बोट ने 29,000 एकर्स अफ लेंड को commercial purpose में convert कर दिया और इसको अगर आप हिसाब कितब करो के तो आप समझ सकते हैं लेकिन सुब को मालूम है वक्ट property को किस purpose में आप इस्तिमार कर सकता है ये religious purpose के लिए charitable purpose के लिए और pious purpose के लिए यूज़ कर सकते हैं लिए कि आप मनमानी कर रहे हैं तो एक करना तका स्टेट वक्ट बोर्ट का इतना हमान मानी कर रहे थे तो कम सकंब बाकी तो नहीं सेही कम सकंब करना तका सचिता Congress MP तो कम सकंब बोले ना इसमें ये आकों आकों के सामने में इतना बड़ा गप्रा हो रहे है सर एक इंडिविजल केस फिर में साइट करना चाहता हूं डॉक्तर बारी बुश्रा फातिमा का केस सर ये लखनों का है अकिलेश जी ये चिंता नहीं कर दो और ये शाहिए आप मुख्यमंत्री थे तो उसमाई ये आपको किसे ने बताया नहीं किया बिचारे वो बहीला अपने बच्चे के साथ में किस मुख्यल हालाद में जी रहे हैं लेकिन अगर हम वक्त बोट का जो अभी सिस्टेम है अगर एमेनमेन नहीं किया गया तो जो प्रोपर्टी इनका पीताजी जो अगर गुजर जाएंगे तो यह सारा प्रपर्पर्टी उसको उसको बच्चे को नहीं मिलेंगे तो क्या हम इंतर्वन नहीं करना चाहिए ऐसे समय में उनको इंसाफ देने के लिए क्या हमको कदम नहीं उठाना चाहिए तो इसलिए सर ये इसमें अब धरम के बाद धरम को मत जोरी है इनसाफ के नदर से देखिये सर शर ये ये इस वाले का ये प्रोब्लम है सवाल उठाया और जब बैड क्लारिफिकेशन दे रहा हो फिर बताते हैं कि इसको कमिटी में चर्चा करेंगे सर इल्जाम लगा करके भागने का कोशिश मत करो सर हमारे पास में मैं समझता हूं पार्लेमेंटी कमिटी में देखिये सर मेरा जवाब के बात हम क्या करना है आपके परमिशन से हाउस का सेंस से लेकर के आगे हम बढ़ेंगे मगर जो इन्हों ने इतना मेंबर्स आपके परमिशन के बाद बोला जूट बाते जूटे बाते प्लस असत्य बात के आसत्य है ठीक है जूट सब्द प्रवग्या नहीं हो सकता सत्य नहीं है ऐसी बाते जो बताए इससे रिप्लेश कर लेंगे सर तो सर वो बात अब ग्रेमंतरे जी ने पर क्लैरिफे किया है असत्य और भ्रामक बोल दीजे ना असत्य आप बात किया हुआ आप भी माने लिजे असत्य है जो जो प्रोविजन में कंटेंट मैं कंटेंट का जो प्रुवक बिंदू है उसको आपको बता करके अपना बात को समाप करूँगा इस बिल में सर जो टाइटल है यह टाइटल को हमने चेंज किया सर टाइटल इसलिए है कि जब बिल पेज करता है तो उसका एक फुचरिस्टिक वीजन और इंटेंट सामने में आना चाहिए सर अब यह बिल आज भी पेज किया जा रहा है उसका नाम होगा युनईट वक्ट एक्ट मेनेजमेंट एमपावर्मेंट एफिशेंसी एंड डिवलोमेंट एक्ट नाइटिन नाइटिन फाइट फाइट पे उमीद इसलिए में उमीद करता हूं कि आप चलूर इस बिल के प्रावधानों को समझते हुए आप पुर जोर समर्तन करेंगे सर एक टाइटल एक टा किसी भी प्रोपर्ती को जो अगर आप डिकलियर करना चाहते है तो डिकलियर करने का आपका आदिकार तो होना चाहिए 2019 में जो चेंज किया वो बहुत डैंजरिस था सुर्म In 2013 में क्या किया? कोई भी आद्मी वiva SUS, अथ दिक्लियर कर सकते हैं हमने कहा बिलक rappelle नहीं कर सकते हैs जो मसल्माण है वही वiva्त ट्राइट कर सकते हैं और नं मसल्माण नहीं कर सकते हैं नहीं तो सर ये फ्रीट रून में जोब लोगा से हम तरह इसलिए हमने हमने पूराना सिस्टेम यह दो अजब तेरों का हम पूराने सिस्टेम में पुराना डिफिनेशन में वापिस जा रहे हैं सर अब सर इनों नहों ने इनों ने कलेक्टर्स के बारे में काफी अपरती जनद उन्होंने याद दर्ज करा हैं कालेक्टर जो अब झैके आपके हैं सरगे पूराने में झाल य है यह उसी का पस रहते हैं जी रेवेज़् का रेकौर्ड कलेक्टर का पास ही रहते हैं सर और यह बोलता कि दी कल्येर का पास यह यह रिवन्यू और तो बटाय symptoms एक रेखम का बताएर का बंताया। जब जब सर्वे कमिशनर का सर्वे कमिशनर का काम काच को ले करके इतना जो रेकमेडेशन मैंने बताया वो अबजेक्शन सरीफ हमने नहीं किया जितना कमिटी आपने बनाए है पार्लेमेंटर कमिटी जब बनाया पार्लेमेंच में कोशन काच आया है अलाग तरीके से रेप्रेशन मैं है यह सब आपके समय के हैं, उसी समय में ही सचर कमिटी बने है, उसी ने कहा है कि यह प्रोब्लेम सर्वे कमिशनर में है, इसलिए रेविन्यू रेकोर्ड का साथ जोड़के सारा प्रोपर्टी का वैलिडेशन होना चाहिए, और जीरा कलेक्टर को इसमें लाना चाहिए, यह सर, दूसरा सर, इस इस प्रोबदान, इस बिल में हमने जो एक प्रोबदान रखा है, ट्राइबोनेल्स जो बने हैं, हम ट्राइबोनेल को खतम नहीं कर रहे हैं, पहले ट्राइबोनेल में टीन मेंबर होते थे, अब हम प्रोबदान रख रहे हैं कि इसमें एक जूरिशल औ टेक्निकल मेंबर होगा और अगर वो समझ में नहीं आया मैं अभी सर उसमें हमने यह कहा है कि जो जो टेक्निकल मेंबर है अगर हो एसन होता है तो एक जुडिशल सर इनको मालम नहीं है इस देश में जितना भी ट्राइबुनेल बनाते हैं कमिशन बनाते हैं वो रिटेट जज ही बनाया जाता है जितना ट्राइबुनेल में उसमें टेक्निकल मेंबर जो होते हो अधिकारी को बनाया जाता है लेकिन जो जुडिशल मेंबर होता है वो रिटे इतना तो जानना चाहिए, हम लोग एक समय चुनके आए, एक समय हम लोग एक साथ में आये थे, अभी तो इसको यह मालूम लही है। Sir, total case, tribunals का अंदर में 12,792 cases आज work boards में pending है, 19,207 tribunals में pending है। क्यों इसको हम लोग disposed नहीं कर सकते हैं, क्या आप चाहतें कि ऐसे ही परणे हैं, आप सोचे सर, इसले सर, सर, ताइम लाइन हमारे लिए बहुत जरूरी है, नियाई मिनना चाहिए लेकर समय पर नियाई मिनना चाहिए, इसले सर, इस नए बिल में प्रवधन किया, मैं सदन मे आपके माध्यम से लखने चाहता हूँ अब हमने टाइम लेंड सेट कर दिया है फाइलिंग जो है फाइलिंग जो भी होता हुसका अपील 90 देस का अंदर मों होना चाहिए और दिस्पोजल अफ टेकेसे से महिने का अंदर होना चाहिए अब ये बिल पास होने के पार, ये जो हजारों केसे स्पेंडी है इसका पूरा का पूरा साफ हो जाएगा, निवरन हो जाएगा, सेटल्मेंट हो जाएगा इसमें क्या दिक्क्त है जल्दी ने आये मिले तो ठीक है ना सर, दूस्तरा इंपोर्टिन बस मैं अगर अगर यह सुनना नहीं था तो इतना सवाल क्यों पूचया फिर इतना पूचया तो कम से कम सुनना चाहिए आप सवाल पूच के भाग जाना चाहते हो ऐसा हम करने नहीं देंगे आप भाग जाने से भी हम बोलते रहेंगे, अपना बात इस सदर में कोई रखेंगे आप सर, आज ये टेक्नोलोजी का जमाने है, वक्ष्ट बोर्ट में टेक्नोलोजी के लिए इंडक्शन, ये आनिवारिया है इसलिए सर, हमने ये प्रवदान रखा है, कि वक्ष्ट बोर्ट में, साइंट्रिफिक तरीके से, बहुत एफिशेंटली, ट्रांस्पेरेंट तरीके से वक्ष्ट बोर्ट चलाने के लिए, पूरा का पूरा टेक्नोलोजी का इसमें उप्योग किया जाएगा और बिल्कुल ये हर समय ये निगरानी में रहेगा, हमारा मंत्राले से ओवर साइट, continuous monitor करते रहेगा, वक्ष्ट बोर्परटी का सारा प्रवदान, ये प्रवदान किया गया है सर एक पॉर्टल, सर सेंटरल गौर्वर्माइन का पॉर्टल है, उसमें सारा एकाउंट का फॉर्मेट होगा, और साथ-साथ में जो मुतावाली से जिसका खिलाफ इतना कंप्लेंट करते हैं, उसको एकाउंटेबल बढ़ाया गया है, कि गलत काम करेगा, तो उसका खिलाफ का साथ हम लोड़ें इंटिग्रेट करने का अलगी प्रोसेस शुरू कर चुके हैं सार एक बहुत महतपूर जो मैं कहते हैं मुझे अच्छा लग रहा है अब जो नया बोर्ट होगा सेंटरल वक काउंसिल और स्टेट वक बोर्ट होगा इसमें महिलाओं का रेपेंटेशन इसमें मुस्लिम महिलाओं और जितना अलग दिनोमेनेशन से बोरास अगाकानीज और अधर बेकवाट क्लासेस अमंग्स मुस्लिम इनको भी अब बोर्ट में अस्तान देने का रिवे किया अब हम लोग सर हम लोग सब यहां मेंबर अपरलेमेंट है हमारा कॉंस्टेंसी में हर दर्म के लोग है अभी यह दादा बोल रहते कि मेरा कॉंस्टेंसी मुस्लमान है क्या मेरे कॉंस्टेंसी में बहुत मुसलमान मोदर है इसलिए मैंने कहा ना दादा आप हर समय मत बोलिया नी ना जाएगा पको है हम लोग है सर्जो महत्वपूर बात मैं कहना चाहता हूं सर्व कि मैं को इस पीज सो तो भी सो जाओ क्या सदन में कर रात क्या कर रहे थे मैं नहीं पूछूंगा उसको का झाहता है सार शेक कर देंति किस न रोगलोगिक पात Mukनमा आप मालायूर म Dayom भादर भी सज cognitive कर रातक है quasi होसब कहा उना कि parasites इसको दिकाल दीजे सबुए मैं इसको देख दुगा, कारवाइसेटा दुगा और आपर पर रहे थे, किताब पर रहे थे, मैं का कर सकता हो मैंने उसको कारवाइसेटा दीजे, प्लीज, प्लीज में प्लिटिकल एक प्रेशनेंस के बारे में करना चाता हूँ हम सब का कॉरिशक्वाइसे में हिंदू भी हो सकता है, मुसलिमान Merrylarda, Christian हो सकता है, बहुत हो सकते है, पार्शी, स्थिक, सब हो सकते हैं इसे लिए members of Parliament को किसी वे दरं से जोड़ना सही नहीं है हम ने यह नहीं कहा कि वोट में इस दरं को लेकर आना चाहिए हम नहीं कह रहे हम यह कह रहे हैं मेंबर आफ पार्लेमेंट वहां मेंबर होना चाहिए अगर हिंदू है या अगर कृष्टेन ने ताम क्या कर सकते हैं अगर किसी कॉंस्टेंसी से किसी एंपी को चुन के बेज दिया बाई वर्चू ओफ बिंग मेंबर अपार्लेमेंट अगर वह बहुत में मेंबर होता है तो क्या हम उसको चेंज कर देना चाहिए उसके धरम को यह बेसिक बात है सर इसलें सर यह बिला मकलब का यह इस उतार है सर उसके बाद सर अब में सर एक इंपोर्टन बात बतना चाहता हूँ वाट को अच्छा से चलाने के लिए वह टेलेंटेंटें लोग चाहिए जानकारी लोग चाहिए ऐसे किसी को आप उठा करके किसी वक्त में मेंबर नहीं बढ़ा सकते हैं सर इसके लिए जो रेकमेडेशन हमको मिला है हर कमिटी और जो जेपीसी से भी रेकमेडेशन मिला है मैं उसी को बता रहा हूँ दाइबर्सिफाइट टेलेंट पूल एड्मिस्टेटिव स्किल वाला जो जिसका अच्छा नोलेज है ऐसे लोगों को हम लोग बोट मेलाना चाहिए अच्छे ओफिसर्स को वक्त मोट को मैनेज करने के लिए उनको ओफिसर के हिसाब से वहां नुक्त होना चाहिए यह सब बाते हमने रखा है यह सारा आपका रेकमेंडेशन है हम बार बार को आपको बता रहे है याद दिला रहे है आपका रेकमेंडेशन है इंप्लिमेंट हम कर रहा है आपको समझ में नहीं आ रहा है और सर खास करके जो बच्चे और महिलाओं के लिए हमने काफी दियान रखा है ताकि कल को ये एक पास हो जाने के बाद कोई मुस्लमान बच्चे या महिला किसी तरिके से उनको इंसाफ मिलने से वंसित ले जाए ऐसा नहीं होना चाहिए इसके लिए धोस प्रहुदन हम लोगने यहां रखा गया है और सारा जो वक्फ प्रपर्ति का जो भी जो प्रोसीड से जो भी उसका इंकाम होगा ये सिर्फ मुसलमान कम्यूनिटी का वेलफियर के लिए ही कर्चा होगा और हम चाहते हैं जब मुसलमान समधाई को हम लाप पहुचाना चाहता है तो हम खास करके घरीब मुसलमान महिलाओं के लिए जो पेकवाड है उनके लिए हम कह रहे हैं आप लोग का हद जो रहेंगे तो आप लोग तो कभी भी इनको कोई मदब देने वाला नहीं है यह प्रवदान करना पर रहा है अधमे सर आधने प्रदान मंत्री जी ने जो स्लोगन दिया है हमारे एक मंत्र सरकार का है सबका साथ सबका विकास और यह कह रहे हैं कि मैं मुसलमान नहीं हूँ इसलिए इस बिल में मुझे नहीं बोलना चाहिए यह तो बहुत अपत्ति जन करने के लिए इस देश का किसी बियु मंत्रा लै को संबालने के लिए कि पांटिकुलर एक धरम के जाती का होना चाहिए क्या बार बार के रहे कि मैं मुसलमान नहीं हूँ इसलिए मुझे नहीं बोलना चाहिए यह बहुत गलग बात उनोंने का मैं इसका आपत्ति दर्ज कर चाहता हूं सर इस इस बिल को इस बिल को इस सदन में रखते समय मुझे बहुत ही खुशी तो मिल रही है साथ साथ में एक बहुना भी है मेरा मन में कि एक नन-मुसिलिम मैं कुद मैनर्टी हूँ नन-मुसिलिम हूँ लेकिन मुसिलमानों का वेलफयर के लिए यह बिल रखने का मुका मी रहा है यह मेरे ले एक सोबा क्या की बात है आदरे प्रदानमंत्री जी का अशिरवाद से इतना एक भला काम करने का जो मुका मिला है यह हर अदमी को यह मुक करते हैं इस सदन में बैठ करके बारो बजे तक रात तक हम लोग डिबेट इसक्राशन करते हैं कभी-कभी ऐसा मोगा मिलता है जो सदियों तो याद रखेगा कि ऐसा काम किसी सरकार को किसी मंत्री को बाद रखने का मोगा मिलता है सर मेरा पास और भी पॉइंट बहुत है लेकिन जैसे हमार कॉंग्रेस के सात्यों ने और कई लोगों ने भी रिक्वेस्ट किया है मैं मानता हूं कि जो प्रमू ग्रुप से जो मुद्दा जो अब्जेक्शन रेस किया गया उसका हमने रिप्लाइ कर दिया गया है और बिल में सारे के सारे प्रफडान को हम उचीत तमयपर और विष्तार से आपके सामने रखोंगा ये मेरा आखनी पासन नहीं है इसलिए आप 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 लोगों ने आप लोगों ने इतना अपति आप लोगों ने दर्ज किया लेकिन मैंने उसका स्रिफ 50-परसली रिपलाई किया है अभी 50% 50% और भी जवाब देना बाकी है लेकिन आदर ने अध्यक्स मोहदे जी का परमिशन से आज आप लोगों को भी इतना सवाल उठाने का मोका दिया और मुझे भी आपके जितना भी अशनकाई है दूर करने का मोका दिया अध्यक्स मोहदे जी इसी सब्दों के साथ मैं आप से कि चाहता हूं कि इस बिल को मैं इस सदन में इंट्रोड़क्शन के रूप में पेश करो हूँ नहीं मानने सदश्य जो सदश्यों की भावना है कि आप इस पर और डिटेल चर्चाच करना चाहते हैं इस विशे कुछ बोलना चाहते हैं आप सर यह जो इनका बढ़ता हो है इसको देख करके मैं एक बात कहना चाहते हैं हम तो नए नए एंपी बन के आए थे हम पीछे बैठते थे पराने सदन में जब यूपिय का नए निया सरकार बना था हम लोग ने कुछ रिक्वेस्ट किया और सदन में उनके नाम नहीं लेना च सरकार सुने ना सुने सरकार का मरजी है वidän से हम आप लोग कहते हैं आज लोग कहते थे आज हम इदा खुडे दिल से कह रहे हैं के आपने रिक्वेस्ट किया सारा सदन शबने कहा कि इस बील पर और वे चrचा होना चाहिए शुट अनि होना चाहिए क्यो नहीं हम इसके करना है हम स्वागत करते हैं सर इसमें पीछे हटने का सवाल नहीं है जब हम छुपके कोई गरत काम करते हैं तब भागते हैं हम भागने वाला नहीं है इसलिए अगर किसी कमीटी में जाना है हम सर अपने सरकार के और से अंपक्ष रखना चाहते हैं कि जोएन पार्लमेंटरी क कमिटी गटन करके इस बिल को रेफर किया जाए और फिर ओल पार्टी अपने संक्या के इसाब से वहाँ पे विष्टार से चर्चा करें और स्टेकॉल्डर से बुला करके जो भी सुनना है आप इस कमिटी को अधिकरित रुप से यहां से आप पास कर दीजे और बमिश्य में ह हम खुले मंद से इस तरह का आपका सजेशन काम जरूर सुनेंगे लेकिन डेश के लिए जो सही है हम जरूर करेंगे इसी बातों के साथ आपको बहुत बहुत दन्यावत देना चाहता हूं स्रूर करें जरूर कि पुरश्ताफित करने के अनुत कि आपका इस अ तरह Terroristols में हैं साध़ क इस यहां जरूरे तायर मेरे विदय विदेए को पुरस्ताफित करने कहने करने केनी कानी के अनुति प्रतान कीन्चाई सिर्फ करिम रिजु जी कमिटी में जा रहा है। सिर्फ कुलाई है। यह जो बिल है। मुसल्मान वाका बिल को हो, वापस लेने को हो। यह वाइसी भाई, मुझे बोलने तो फिर तुम बहुता है। सिर्फ करिम जा रहा है। सिर्फ करिम बुलीबॉ अभी मंतर जी प्रस्ताओ लाएंगे। अभी प्रस्ताओ ला रहे हैं, इस कमिटी वे यह बिल और वह बिल एक ही है। सिर्फ करने का है। नसर्थ भाई, दो ही चीज बोलने चाहता हूँ। यह संदेग यह होता है कि सरकार मुसलमान वाकफ प्रॉपर्टी पर कब्जा करने चाहते हैं। सारा देश में वाकफ बोड के हाथ में आट पॉइंट सात लाग प्रॉपर्टी है। इसका पूरा एरिया है 9.4 लाक एकर्स एक्रोस इंडिया। और इसका एस्टिमेटेड वैलू है 1.2 लाक क्रोन। सरकार इस पर दखन लेने चाहते हैं। इसलिए कलेक्टर का बाद जो बोला। पहले तो कलेक्टर नहीं था। तो सरकार इसमें इंटर्फियर करने चाहते हैं। और यह बोलते हैं कि दो मुस्लिम मेमेन और टो नौनमुस्लिम मेंबर्स न बोट। यह नौनमुस्लिम मेंबर बोट में जाएगा तो आका बोट का जो सांथिती वो खराफ हो जाएगा। If it's a Muslim property, gifted by a Muslim for the benefit of Muslims, यह नौनमुस्लिम नही होना चाहिए। Sir, it also introduces the district collector as an arbiter to decide if a property is a waqaf or a government land. इसलिए ये बिल को मुसल्मान वाकफ एक बिल को विद्रोग करने का जो कोशिश है मैं उसको पुरा बिरोध करता हूँ किरन रिजी जो एक घंटा बोला है हमारे कलीग YC साथ पहले वाला बिल में डिविशन मांगे हैं उसको भी मैं पुरा समर्थन करता हूँ ये बहुत सेंसिटिब बिल है इसमें कोई जल्डी बाजी कोई जबरदस्ती तो लोग सबसे आप सीदा प्रसारण देख रहे थे जहां पर वक्त बोर्ड संशोधन बिल पर चर्चा लगातार जारी है कि इंद्रे मंत्री किरन रिजी जीजी ने सरकार का पक्ष रखा और उनने कहा कि सब इसे बाच्चित करके ये संशोधन बिल लाया गया है और उन्होंने ये भी कहा कि इसमें धर्म के आधार पर किसी भी धर्म में दखल अंदाजी नहीं है बलकि जिनको हक नहीं मिला है उनके हक की बात कहीं गई है वक्त की संपत्यों का जो और जो revenue है उसमें जो difference आता है वो अपने आप में कई सवालों के घेरे में था तो पारदर्शिता लाने के लिए और सबका हक सुनिश्चत करने के लिए और इस दिशा में जो गरीब Muslim है उन्हें न्याय मिले महिलाओं को भी इसमें शामिल करने की बात कही और इसके साथ ही उन लेकर सीधे चलते हैं निखिल के पास निखिल सिंग इस कारिकरम को लेकर आपके सामने आया हूं और सबसे खास बात है कि आज का जो इस वक्त है वो बेहद विशेश रहने जा रहा है क्योंकि अभी आपने देखा कि संसत में किस तरह से जो वक्फ संशोधन बिल है उसको ल में हम उस विशेश पर भी विस्तार से चर्चा करेंगे कि आखिर क्या है इसमें खास बात क्यों आखिर हंगामा इस पर बरपाया है विपक्ष ने और वक्फ बूर्ट